भार्दे टीम के क्रिकेटर मोहमद शमी ने अपने पतनी के आरोपे के खिलाफ सफाई देनी के लिए मीडिया के सामने आए मोहमद शमी ने इस मामले को पूरी तरह से जूठा और बेबुनियाद बताया है इस मामले के लिए पृष़् तरह से निकलने में इतना टाइम कैसे लगया है? यह मुझा लगता है क्ष़ी शम्जी साजिश है अब क्या चाते हैं? मैं हमेशा इसे लिएना चाहता हूं जैसे आपने देखाई कि मैं हुली पे फेमिली के साथ था मैं हर फेस्टिवल पर फैमिली के साथ रहता हूँ, बच्ची के साथ रहता हूँ, वाइफ के साथ रहता हूँ, हर जगा वाइफ के साथ करा हूँ, इतनी ट्रॉलिंग के बाद भी मैं वाइफ के साथ खड़ा था और मैं आज भी उसके साथ ही रहना चाहता हूँ, ना तो मेर आपको पता दे कि मुहमेद शामी की पतनी हसीन जहां ने सुमवार की रात से ही अपने फेस्बुक अकाउंट से एक के बाद एक कई एहम पोस्ट शेर किये हैं इन पोस्ट में शमी की गैर महिलाओं के साथ अश्लील चैट के स्क्रीन शॉट शेर के गए हैं पोस्ट का सीधा मतलब था कि शमी के कई और महिलाओं के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेर चल रहे हैं इतना ही नहीं हसीन ने शमी पर उन्हें प्रतारित करने का भी आरूप लगाया है इसके सारे एविडियन्स मेरे पास है मैं आप लोगों को दिखा भी देती हूँ जो फोन वो छिपा के रखता था और उसी में गंदी-गंदी चैटिंगे करता था कौन से नंबर से, कौन से आईडी से करता था साउथ एफ्रिका से वो 17 को निकला और इसका भी टिकेट करवाया दुबए में इसी लड़की के साथ स्टे किया और सिंगल एडल्ट नाम का रूम बुक किया इसके नाम पे और इन लोगों ने रूम सेर किया, कैसे रोमैंस करेगा, कैसे क्या करेगा जैनवरी से इन लोगों ने प्लैनिंग करके इसको किया है इन लोगों ने कंटीनू शादी के बाद-बाद से ही मेरे साथ बहुत-बहुत मेंटल और फ्रिजिकल टॉट्स सब ने मतलब मेरे सास, मेरे ननत, मेरा जेट, उसकी बीवी और मेरा हजबन